टॉय्टा की इनोवा नमबर की बात करूँ तो दोस्टो यूपी नमबर रेजिस्टर्ड यह गाड़ी आपको मिलने वाली है जो की यूपी 14 गाजियाबाद नमबर रेजिस्टेशन इस गाड़ी का मिल जाएगा आपको सिंगल ओनर गाड़ी है डीजल में यह मिलने वाली है अगर मैं वेरियंट की बात करूँ तो इस गाड़ी का दोस्तो G4 2.4 जो मोडल है Hello everyone, welcome back to the channel This is Sharif and you are watching M.Sharif Vlog तो दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है M.Sharif Vlog की एक और नई वीडियो में है तो दोस्तों आपके शरीब भाई दोबारा से एक बार आपको लेके आचुके हैं लक्ष मोटरस पर जहां कि हमने पहले एक बार एक वीडियो बनाई थी उसमें आपको दिखाई थी एक शांदार कार और आज के आपके वीडियो में लेके आएं बहुत ही शांदार कार जो के आप देख सकते हो यहाँ पे टोइटा की इनोवा बहुत अच्छी गाड़ी है बड़ी आप लोगों की डिमाट रहती है के शरीब भाई थोड़ी सी बड़ी गाड़ी हमी दिखाय करो तो यह बड़ी गाड़ी है सिंगल ओनर गाड़ी है डीजल में यह मिलने वाली है अगर मैं वेरियंट की बात करूँ तो इस गाड़ी का दोस्तो जी फोर टू पॉइंट फोर जो मोडल है अगर मैं बात करूँ रुनिंग की तो एक लाग के आसपास यह गाड़ी चली हुई है जो कि इसका भी आपको रिकॉर्ड मिल जाएगा कंडिशन काफी अच्छी मिल जाएगी गाड़ी की थोड़ा बहुत क्या है कि दिल्ली में गाड़िया इदर उदर चलती है तो थोड़ा बहुत लग जाती है तो बंपर वगरा इसका पेंट होगा बाकि आपको original paint के साथ में ये गाड़ी मिलने वाली है manual gear के साथ में मिलेगी और ये गाड़ी 7-seater आपको मिलने वाली है जो 20 की जो seat हैं दोस्तो वो 2 sofa seat इसके अंदर में मिलेगी आपको तो अब दोस्तो इस गाड़ी का आपको दिखाता हूँ उसके बाद अंदर से interior दिखाऊंगा और उसके बाद में disclose करता हूँ तो दोस्तो वीडियो को पूरी end तक देखना प्राइज भी इसके बहुत कम होने वाले हैं जिसमें कि आप इस गाड़ी को लेके जा सकते हो अब जैसे बहुत से हमारे भाई हैं लोगों के question होते हैं कि शरीब भाई ये गाड़ी जो है 2012 है 12 साल इसके बचे हुए हैं तो खरीद के करेंगे क्या तो इसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये गाड़ियों को अगर आप दिल्ली से बाहर लेके जाते हो तो इन गाड़ियों के उपर fitness हो जाती है तो fitness से क्या होगा कि जहां भी आप अपने state में लेके जाओगे तो वहाँ इस गाड़ी का आपको कुछ RTO office में जाके कुछ चार्ज पे करना पड़ेगा उसके बाद मैं इस गाड़ी की आप fitness करा सकते हो अगले और पांस साल के लिए उसी हिसाब से तो दोस्तो उसी हिसाब से इस गाड़ी की fitness हो जाती है और गाड़ी के year आपको बढ़ जाते है तो दोस्तो इस गाड़ी का मैं आपको पहले overview दिखाएता हूँ बार की profile दिखाएता हूँ सबसे पहले स्टार्ट करते है इस गाड़ी से नंबर से जो कि इस गाड़ी का नंबर आप देख सकते हो UP14 यानि की गाजियाबाद नंबर रजिस्टर्ड गाड़ी है UP14 CT8204 दोस्तो यहाँ पे फ्रंट में आपको मिल जाएगी इसमें chrome grill जो कि इसका look काफी enhance कर रही है और यहाँ पे आपको जो इसकी fog light है उसके अंदर भी आपको chrome grill का look इसमें मिल जाएगा light की condition भी काफी अच्छी है अगर मैं इसके दोस्तो टायरों की बात करूँ तो टायर थोड़े से गंदे अभी है पर आपको काफी अच्छी केंडिशन में टायर भी इसके मिलने वाले है जैसे कि मोडल आप देख सकते हो D4D यहाँ पे मैंसे ने इसका tag और इसमें आपको जो mirror है उसके उपर में भी आपको chrome finish आपके मिल जाएगी यहाँ पे मिल जाते हैं दोस्तो door visor इसके जो की यह भी company fitted door visor दोस्तों लगे हुए है इसके अंदर में door handle पे भी आपको इसमें मिल जाता है chrome finish और main चीज एक look इसका और enhance करता है वो है जो इसका sticker Toyota का इसके अंदर में sticker लगा हुआ है वो काफी अच्छा look इस गाड़ी का दे रहा है अगर मैं rear profile की बात करूँ गाड़ी का आप देख सकते हूँ यहाँ पे मिल जाता है आपको Toyota Innova का badge light अगर आप देखोगे तो इसकी back light आपको बिलकुल अच्छी condition में मिल जाएगी और यह इसकी complete आप इसकी back profile भी देख सकते हो अब दोस्तों आपको दिखाता हूँ इसका interior तो दोस्तों इसका interior मैं दिखाता हूँ आपको तो देख सकते हो सब्सके पहले तो इसके अंदर में जो seat हैं वो आपको leather fitted और कपड़े के combination में मिल जाएगी थोड़ी सी गंदी हो रखी है कि गाड़ी ड्रेकलीन के लिए जानी थी तो वो अभी होनी पाई बाकी आपको पूरी साफ सुतरी गाड़ी मिल जाएगी ये manual gear के साथ मैं दोस्तों मिलने वाली है अगर इसमें बात करूँ तो यहाँ पे आपको मिल जाता है armrest ये आप देख सकते हो इसमें कुछ समानवागन भी रख सकते हो ये space काफी इसमें मिल जाएगा एक बार इसका तो दोस्तो इसकी जो middle seat आप देख सकते हो जो bucket seat इसमें मिल जाएंगी और ये sofa seat टाइप की आपको मिलने वाली है तो दोस्तो गाड़ी है 7-seater में जैसे आपको मिलने वाली है तो आप देख सकते हो इसमें बीच वाली जो seat है वो sofa seat टाइप की आपको मिल जाएंगी condition काफी अच्छी है अंदर से गाड़ी की आपको इसकी पीछे की seat भी में आपको दिखाना चाहूँगा जो की यहाँ पे देखो तीन लोग अराम से बैठ सकते है मतलब यह पीछे की जो दो seat है दोस्तो दो seat इसमें आपको मिलने वाली है बीच में भी बच्चे बैठ सकते है तो काफी अच्छी condition में है यह गाड़ी एक बार मैं आपको इसका complete dashboard का view भी दिखाएता हूँ यह dashboard का view आप देख सकते है इस गाड़ी का और इसकी छट की बात करूँ तो आप छट भी देख सकते है इसकी सापसुतरी condition में मिल जाएगी AC के event की बात करूँ तो यह AC के event यहाँ पे आपको मिल जाएगे जो पीछे की seat पे बैठने के लिए एक इस तरफ है और एक इस तरफ है और पीछे की जो और seat है ओधर भी आपको AC के event दोस्तों यह मिलने वाले हैं जो last वाली seat के लिए है जैसे इस seat के लिए जो है वो AC के event इधर दिये हुए है तो दोस्तों अब आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए अब इस गाड़ी का disclose करता हूँ price तो दोस्तों जैसे इस गाड़ी का मैंने आपको complete overview दिखाया था अंदर से interior भी दिखाया था और इस गाड़ी का engine भी आपको दिखाया था कि engine की कैसी condition है तो अब इसके बाद में आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए अब आपको बतायता हूँ इस गाड़ी के price उससे पहले बताना चाहूँगा 2012 model Toyota Innova 2012 model year के साथ में single owner गाड़ी है बहुत अच्छी condition में G4 model के साथ में एक गाड़ी आपको मिलने वाली है इस गाड़ी का asking price लक्ष मोटर पे जो रखा हुआ है वो दोस्तों रखा हुआ है पांच लाख और पचास अजार रुपे reasonable से price में गाड़ी आपको दोस्तों मिलने वाली है और ये गाड़ी का price भी आपको discount के साथ अगर आप गाड़ी को लेने आओगे तो आपको M.SharipBuy का अपने शरीब भाई का channel का reference या mention करोगे तो आपको discount भी मिल जाएगा इस गाड़ी पे और अब बताता हूँ इस गाड़ी के अगर आपको purchase करनी है तो इनका contact detail लक्ष मोटर का contact detail आपको मिल जाएगा description में वहाँ से इनकी contact number मिल जाएगा address मिल जाएगा और Google Map की location मिल जाएगी वैसे ये दोस्तों इनका जो office पढ़ता है वो पढ़ता है school block सकरपूर के अंदर nearby लश्मी नगर तो दोस्तों इसी के साथ आज की इस वीडियो को end कर लेते हैं वीडियो अच्छी लगे तो इसे जादा से जादा like करके जाना चैनल को subscribe करना ये लाल कलर का बटन दबाके बगल में दबाना छोटी bell icon जो की feature में मैं कोई भी वीडियो डालू तो notification जाए सबसे पहले आपके पास में तो दोस्तों इसी के साथ वीडियो को end कर लेते हैं next वीडियो में जल्दी से मिलते हैं जब तक के लिए अपना ख्याल रखें take care bye bye thank you for watching झाल